चित्रलेखा जी, अ, कहीं कुछ ऐसा मेंशन है कि जब इंसान की मृत्यु हो रही होती है उसमें क्या होता है? क्या यमराज बैल पे बैठकर, सॉरी भैंसे पे बैठकर आते हैं, ऐसा कुछ होता है?
जी। आ, ये डिपेंड करता है कि आपके कर्म कैसे हैं। हम भागवत जी में कथा सुनाते हैं अजामिल चरित्र।
हम्म, हम्म।
तो अजामिल चरित्र में उसने कभी जीवन में कोई अच्छा काम नहीं किया था।
अब थोड़ा डिटेल में सुनाएंगे कथा?
अजामिल एक ब्राह्मण थे, कान्यकुब्ज ब्राह्मण थे। तो अजामिल ब्राह्मण पहले बहुत पवित्र थे, पांडित्य था, विद्वता थी, बहुत शास्त्र पढ़े थे। लेकिन क्या हुआ, एक बार उनके जीवन में एक ऐसी नारी आ गई, एक ऐसी उन्होंने किसी को संभोग करते देखा तो उनका मन किया कि तू मेरे साथ चल। उसको घर ले आए, वो एक वारंगना वैश्या थी, तो उसको घर ले आए, उसके साथ रहने लगे और संग का असर पड़ते पड़ते उनका जीवन एकदम चेंज हो गया। अब वो गलत काम करने लगे, शराब पीने लगे, चोरी डकैती ये सब करने लगे। उनके घर एक बार कुछ साधु ब्राह्मण आए, तो उन्होंने साधु ने भोजन किया। भोजन के बाद उन्होंने बोला कि घर में साधु आया, कुछ दक्षिणा। तो अजामिल डाकू बन चुका था, बोला महाराज मैं दक्षिणा देने वाला नहीं, मैं छीनने वाला हूँ। तो साधुओं ने कहा अच्छा एक काम करो, तुम्हारी जो पत्नी है वो गर्भवती है, हम दिव्य दृष्टि से देख सकते हैं उसको बेटा होगा, तुम कुछ मत करो, उसका नाम नारायण रख दो। उसने वो बात मान ली और उसने बेटे का नाम नारायण रख दिया। अब हुआ क्या, हमारे शास्त्र कहते भगवान का नाम भाई को भाई अनखालशु नाम जपत मंगल दिशि दशु। भगवान का नाम इतना पवित्र है, आप मन लगा के लो, बिना मन लगाए लो, गलती से लो, उसका असर आप पर पड़ता है। तो बेटे का नाम बुलाता था, पर उसको नारायण नाम का फल मिलने लगा। और जब उसकी मौत हुई, मृत्यु के समय जब उसकी प्राण खींचे जा रहे थे, तो यमदूत आए, क्योंकि जीवन में कोई अच्छा काम नहीं किया था। लेकिन लास्ट मोमेंट पर जाकर के उसने जोर से आवाज लगाई कि नारायण मेरी रक्षा करो, क्योंकि प्राण खींच रहे थे। तो उसी समय एग्जैक्ट दूसरी जगह विष्णुदूत आ गए और विष्णुदूतों ने कहा कि कोई व्यक्ति अगर अपने अंतिम समय में नारायण नाम ले रहा तो नरक तो नहीं जाएगा, ये कंफर्म है, क्योंकि उसने नारायण का नाम लिया। तो फिर उन दोनों में वहाँ बहस हुई। बहुत अच्छा प्रसंग है ये। उसमें विष्णुदूत बताते हैं, यमदूत बताते हैं कि किस किस को नरक नहीं लाया जा सकता है। जो भगवान का नाम कभी जीवन में एक बार लेता हो उसको नरक नहीं लाया जा सकता। तो वो सारा यमदूतों को बताया जाता है। तब वो यमदूत और विष्णुदूत दोनों अजामिल को छोड़ के चले गए और उसको एक चांस दिया कि अब तू अच्छे से भजन कर और भगवान को प्राप्त कर। तो अजामिल की कथा से मुझे लगता है ये बात समझ आती है कि मृत्यु होती है तो कर्मों के अनुसार डिसाइड किया जाता है कि यमदूत आएंगे या भगवान के दूत आएंगे। सारा जो आ, मृत्यु और जन्म से जो जुड़ा जो चक्र है ना, मैं हमेशा कहती हूँ जन्म और मृत्यु, ये जीवन के दो पेज भगवान लिख चुके हैं ऑलरेडी, लेकिन इसके बीच के जो सारे पेजेस हैं ना वो खाली हैं, वो हमें भरने हैं।
जन्म लाभ हानि मरण यश अपवश विधि हाथ, ये सब भगवान के हाथ में, जन्म मृत्यु हानि लाभ। लेकिन उस जन्म मृत्यु के बीच में मुझे क्या करना है वो हमारी मृत्यु भी डिसाइड करता है।